गुड मॉर्निंग बच्चों, this is Santosh, SantoshSrivastava। और सबसे पहले जैसा कि आप देख रहे होंगे आपके सामने है कोट ऑफ द डे। ये मेरा थर्टींथ सेशन है बच्चों द Hindu Editorial का, और आज का कोट है आपका dream it, wish it, do it. बच्चों क्या होता है कि बहुत बार हमारे सपने बहुत छोटे होते हैं, और जब हमारे सपने, हमारे ख्वाब बहुत छोटे होते हैं तो फिर हमारा जो लक्ष्य होता है वो भी बहुत छोटा हो जाता है, और जब हमारा लक्ष्य छोटा हो जाता है तो हमारी जो अचीवमेंट्स होती हैं वो भी बहुत छोटी हो जाती हैं। तो ज़िंदगी में ड्रीम देखें बच्चों, और ड्रीम्स आपके हमेशा बिगर हों, बड़े हों, और उन ड्रीम्स को विश करें, मीन्स उन्हें पूरा करने की हमेशा इच्छा रखें, और अंत में डू इट, अर्थात उन ड्रीम्स को पूरा कर लें आप। अर्थात केवल सपने नहीं देखें बच्चों, केवल उन सपनों को विश न करें, विश करने के बाद डू भी करें, अर्थात उन्हें पूरा भी करने की कोशिश करें। नहीं, ड्रीम भी देखें, विश भी करें और उसे पूरा भी करने की कोशिश करें। और ड्रीम जरूर देखें बच्चों, क्योंकि सपने ही इंसान को जिंदा रखते हैं। इस दुनिया में करीब सेवन वक्त सात अरब के आसपास लोग हैं बच्चों, और सात अरब में से आप कितने लोगों को जानते हैं? कुछ एक लोगों को। क्यों कुछ एक लोगों को जानते हैं? क्योंकि बाकी जो हैं इस दुनिया की भेड़ चाल में बस चले जा रहे हैं, जिए जा रहे हैं, कुछ भी ऐसा स्पेशल नहीं करते हैं वो जिनकी वजह से लोग उन्हें जान पाए। इसलिए ड्रीम देखें, सपने देखें, सपने हमेशा बड़े देखें, उन बड़े सपनों को पूरा करने की इच्छा रखें, विश रखें और हमेशा उन्हें पूरा करें। और ये विश्वास भी रखें अपने ऊपर कि यू कैन, यू विल, कि आप कर सकते हैं और आप करके दिखाएँगे। ठीक है, तो बच्चों सपने जरूर देखें और उन्हें पूरा करने की कोशिश भी करें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये हमारे सामने आपके है आज से, जैसा कि मैंने कहा था ये चेंजिंग्स आपकी हैं। जो न्यूज़ है आपकी आज की, ये आपकी हेडलाइंस ऑफ द डे। तो मैंने इसको डिवाइड कर दिया नेशनल न्यूज़ और इंटरनेशनल न्यूज़ में। तो पहली न्यूज़ आपकी कह रही है इंडिया रिपोर्ट्स 128 मोर डेथ्स, यानी भारत में 128 और मौतें हुई और 3277 यानी 3277 केसेस इन 24 घंटों में नए आए। अर्थात ही प्रतिदिन आप देख रहे होंगे अब 3000, 4000, साढ़े तीन हजार इतने इतने केसेस क्या हो रहे हैं बच्चों, बढ़ रहे हैं, जो चिंता की बात है। लेकिन जैसा मैंने कहा था कि रिकवरी जो रेट है वो भी बेहतर हो रहा है, करीब 30% के आसपास रिकवरी रेट है, जो आगे हम होप करते हैं और बेहतर ही रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट आपकी हेडलाइन थी truck carrying migrant workers overturns five killed, यानी ट्रक, यहां बच्चों ग्रामर भी आप सीखें धीरे धीरे अपना। ट्रक यानी वो ट्रक कैरिंग यानी which was carrying migrant workers, यानी वो ट्रक जो माइग्रेंट वर्कर्स को यानी दूसरे राज्यों में काम करने वाले जो मजदूर थे उनको कैरिंग लेकर के जा रहा था, ओवरटर्न्स, वो ट्रक क्या हो गया बच्चों, पलट गया, फाइव किल्ड, और पांच लोग क्या हो गए उसमें, डेड हो गए, मर गए बच्चों। अगर आप ग्रामर देखेंगे बच्चों तो जो व्हाट एडिटोरियल्स होते हैं या जो न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस वगैरह होती हैं, उनकी जो न्यूज़ होती है उनका ग्रामर थोड़ा सा अलग होता है। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसकी बच्चों जो हिंदी है फाइव किल्ड, कि ये भी हिंदी हो सकती है कि पांच लोगों ने मार दिया, ठीक है, लेकिन ऐसा यहाँ पे है नहीं। एक्चुअली ये अर्गेटिव वर्ब्स का प्रयोग करते हैं, जो कभी मैं आपको समझाऊंगा, जिसमें वाक्य आपका एक्टिव वॉइस में अलग होता है और जब हम उसे पैसिव बनाते हैं तो उसका अर्थ जो होता है वो अलग हो जाता है। अर्थ अलग होने का मतलब स्ट्रक्चर उसका बच्चों अलग हो जाता है। फिलहाल तो एक ऐसा ट्रक जो माइग्रेंट वर्कर्स को लेकर जा रहा था, ओवरटर्न्स, वो उलट गया। लेकिन देखिए टेंस कौन सा यूज किया गया बच्चों, प्रेजेंट यूज किया गया। और प्रेजेंट इसलिए यूज किया गया क्योंकि मैंने कहा है समाचार पत्रों वगैरह में आप न्यूज हेडलाइंस वगैरह जो होते हैं नॉर्मली वो प्रेजेंट में शो करते हैं, न कि पास्ट में। नेक्स्ट आपकी हेडिंग थी आपकी, एक्चुअली ये घटना जो हुई थी बच्चों, ये ट्रक कैरिंग माइग्रेंट वर्कर्स, ये मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट में हुई थी, जहां पे पांच उसमें डेथ हुई थी। चलिए नेक्स्ट हेडिंग आपकी 15 pairs of trains to run from twelfth में, यानी कल से एक तरह से आप कह सकते हैं, आज से कह सकते हैं, बल्कि मैं कल का दिया हूं तो आज पे आप ले लें। और यहां देखिए बच्चों कहीं कोई ग्रामर आपका फुलफिल हो रहा है, नहीं हो रहा है। 15 पेयर्स ऑफ ट्रेन्स ये सब्जेक्ट हो गया ना, और टू रन तो इन्फिनेटिव है, मींस नॉन फाइनाइट है आपका, और कहीं देखिए हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब नहीं, लेकिन this is news headline, means यही इनकी खासियत है कि इनका ग्रामर जो होता है वो अलग होता है, जो किसी दिन मैं आपको डिटेल में आपको बताऊंगा। तो 15 pairs of trains to run from twelfth में, यानी आज से पंद्रह पेयर्स ट्रेनें जो हैं वो चलेंगे, जो न्यू दिल्ली से चलेंगे अलग अलग पटना के लिए, मुंबई के लिए, गुजरात में अहमदाबाद के लिए, बेंगलुरु के लिए, कैलकाटा के लिए, अलग अलग शहरों के लिए, महानगरों के लिए ये चलाई जाएंगी। और पंद्रह पेयर्स का नहीं मतलब यानी जाएंगी और फिर आएंगी, एक तरह से तीस उनका वो होगा आना जाना, इसलिए फिफ्टीन पेयर्स लिखा गया यहाँ पे, ठीक है। और आगे रेल मंत्रालय की योजना है कि ट्रेनें और अधिक बढ़ाई जाएंगी, बस इनमें कुछ सहूलियतों का ध्यान रखा जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट आपकी लास्ट हेडिंग थी नेशनल न्यूज़ में कि four more deaths in Delhi, यानी दिल्ली में चार और मौतें हो गई और कुल मिला के करीब दो सौ तिहत्तर के आसपास या तीन सौ तिहत्तर हो गई। सीएम सेज, लेकिन वहां के मुख्यमंत्री कहते हैं अरविंद केजरीवाल जी कि यह जो टॉल है यानी जो मौतें हैं वेरी लेस, ये क्या है, बहुत कम है, यानी उनके अनुसार ये चार मौतें बहुत ज़्यादा नहीं है। लेकिन मैं इस पर विवाद करने के बजाय, बहस करने के बजाय मैं चाहूँगा एक ग्रामर देखें बच्चों जो अलग है बिल्कुल। ये मॉडर्न ग्रामर है जो या तो इंग्लिश को खराब कर रहा है या इंग्लिश में बहुत बड़ा परिवर्तन ले आ रहा है। मैं आपको दिखा रहा हूं, देखें ये बच्चों मोर फोर मोर डेथ्स है ना, फोर मोर डेथ्स, और अगर ये फोर मोर डेथ्स हैं इसका मतलब ये काउंटेबल नाउन है, और अगर ये काउंटेबल नाउन है तो देखिए यहाँ बच्चों वेरी और फिर क्या लगा है लेस। लेस आप जानते होंगे बच्चों लिटिल के लिए हम यूज़ करते हैं, और अगर हम लिटिल के लिए यूज़ करते हैं तो लिटिल तो अनकाउंटेबल नाउन के लिए यूज़ किया जाता है। तो अगर लिटिल का हमने कंपैरेटिव लेस लिया तो अनकाउंटेबल के लिए लिया होगा, लेकिन ये है क्या बच्चों, ये तो काउंटेबल है। ये मॉडर्न ग्रामर की एक खामी कहिए या स्पेशलिटी कहिए जो आ रही है फिलहाल। तो दिल्ली में चार मौतें और हो गई और अरविंद केजरीवाल जी के अनुसार ये चार मौतें क्या हैं, बहुत कम हैं। नेता लोग बहुत महान होते हैं बच्चों, क्या कहा जाए। देखें ये इंटरनेशनल न्यूज़ मैंने जोड़ी आज, जिसमें पहली न्यूज़ आपकी है इंडियन चाइनीज ट्रुप्स। ट्रुप्स समझते होंगे बच्चों, सेना की टुकड़ियां जो होती हैं उन्हें ट्रुप्स कहा जाता है। एक और ट्रुप होता है T R O U P E, उस ट्रुप में इस मंडली को कहते हैं, जो गायकों वगैरह की मंडली होती है वो ट्रुप्स होते हैं। तो Indian Chinese troops face off, face off means क्या होता है, आमना सामना होना, मीन्स झगड़ा होना, लड़ाई होना। तो Indian Chinese troops face off, चूंकि यहाँ दो हैं आपकी इंडियन चाइनीज की ट्रुप्स प्लूरल है इसलिए फेस में देखिए बच्चों एस नहीं जोड़ा गया। फेस ऑफ इन लद्दाख और सिक्किम। पांच मई को क्या हुआ, लद्दाख में भारतीय और जो चीनी सैनिक थे वो आपस में भिड़ गए, जिनमें कुछ घायल भी हुए। और फिर नौ मई को सिक्किम में भी ये घटना हुई जो यहाँ पे आपको रिपोर्ट की गई है।
नेक्स्ट इंटरनेशनल न्यूज आपकी है, international tourism could decline by 60 to 80% in 2020, UN यानी यूनाइटेड नेशंस के अनुसार, संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार। तो उनके अनुसार क्या हुआ कि जो अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन, पर्यटन है, टूरिज्म है, कुड डिक्लाइन, डिक्लाइन मीन्स कमी आना बच्चों, गिरावट आना, उसमें गिरावट आ सकती है बाई, यहाँ बाई का मतलब समझते हैं बच्चों तक, यानी 60 से 80% तक कमी आ सकती है किसमें, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन में। किसके अनुसार, यूएन यानी यूनाइटेड नेशंस के अनुसार, ठीक है। आप समझ रहे होंगे क्यों आ सकती है बच्चों, इसे कोरोना जो आपका एक पेस्टिलेंस है, मीन्स एक पैंडेमिक है, उसी के कारण। और लास्ट हेडिंग आपकी थी Iran missile accidentally strikes, strikes means प्रहार करना बच्चों, स्ट्राइक्स ओन शिप, यानी ईरान के मिसाइल ने क्या किया, अपनी ही जहाज पर जो एक लाइट वेसल थी उस पर प्रहार किया। एक तरह से आप एक्सीडेंटली कह रहे हैं, मैं जानबूझ के नहीं किया गया, बस वो मिसाइल जाके लग गई। किल्स 19 सेलर्स, और जिसमें उनके अपने ही 19 सेलर्स जो थे नाविक, क्या हो गए, उनकी डेथ हो गई, मर गए वो। ठीक है बच्चों, ये इंटरनेशनल न्यूज़ थी। और अब हम आगे बढ़ते हैं, और मैंने कहा था अब Editorial से पहले आपका वर्ड पावर रहेगा तो आपको ज़्यादा फायदा होगा। ये आपके सामने है, एक एक वर्ड्स देख लें जल्दी से। तो पहला वर्ड जैसा कि आप देख रहे होंगे बच्चों है स्ट्रू। स्ट्रू क्या होता है? टू स्प्रेड बाय स्कैटरिंग, अर्थात छितरा देना, बिखेर देना चीजों को स्ट्रू। जैसे मान लीजिए अभी आप ये जो जिस पर आप Editorial पढ़ने जा रहे हैं बच्चों, 16 माइग्रेंट वर्कर्स जो थे, जो, अ, मुंबई में ही रेलवे ट्रैक पर उनके जो शव थे, उनकी जो बॉडीज थी, वो इधर उधर स्ट्रीउन थी। क्या थी? बिखरी हुई थी। स्ट्रीउन क्या है बच्चों? Strew, strewed, strewn, third form, third form के एडजेक्टिव के रूप में, ठीक है। तो स्ट्रू मीन्स बिखेरना, छितरा देना। <clears throat> नेक्स्ट वर्ड है बच्चों आपका फ्लिप फ्लॉप। फ्लिप फ्लॉप क्या होता है? अ सडन रिवर्सल, यानी as of a policy और स्ट्रेटजी। आप जानते होंगे सरकारें जो होती हैं कभी कोई निर्णय लेती हैं तो दूसरी सरकारें उसी निर्णय का पालन नहीं करती, यानी कभी वो पालन करती हैं कभी नहीं पालन करती हैं, कभी वो फैसला लेती हैं और कभी उसी फैसले को क्या कर देती हैं, वो पलट देती हैं। This is flip flop, means किसी पॉलिसी में या किसी स्ट्रेटजी में जो अचानक परिवर्तन होता है वो आपका फ्लिप फ्लॉप होता है। आपकी लाइफ में भी बहुत सारे फ्लिप फ्लॉप्स होते हैं बच्चों, मीन्स अचानक परिवर्तन होते हैं, सडन रिवर्सल होता है। बहुत बार कोई बहुत धनी होता है तो वो एक अचानक रिवर्सल होता है और वो गरीब हो जाता है, और बहुत बार कोई गरीब होता है और लॉटरी लग जाती है और बहुत धनी हो जाता है। This is flip flop. <clears throat> तबीयत मेरी थोड़ी सी प्रॉब्लम बच्चों। चलिए नेक्स्ट वर्ड है आपका फैसिलिटेट। फैसिलिटेट आप समझते हैं बच्चों, इंपॉर्टेंट वर्ड है। बहुत बार क्या होता है, जैसे पहले अगर आपको याद हो, पासपोर्ट या पासपोर्ट बनवाना बहुत मुश्किल हुआ करता था, बहुत सारी इतनी प्रोसीजर्स हुआ करते थे, लोग त्रस्त हुआ हो जाया करते थे। लेकिन सरकार ने इसको फैसिलिटेट किया, यानी इसके जो प्रोसीजर्स थे उन्हें फैसिलिटेट कर दिया, मीन्स उन्हें ईजियर बना दिया। Means facilitate means to make easier, आसान बना देना, सुगम बना देना। जैसे बहुत बार ऐसा होता है किसी चीज़ की प्रक्रिया जो होती है बहुत कठिन होती है, और जैसे मान लीजिए आप कोई ऐप डाउनलोड कर रहे हैं, उस ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको लगा अरे ये तो बहुत डिफिकल्ट है, बहुत टफ है इसे समझना, और वहीं कोई ऐसा ऐप है जिसे समझना बहुत आसान है, तो उस ऐप डेवलपर ने उसकी प्रोसीजर्स को क्या कर दिया है बच्चों, फैसिलिटेट किया है, मीन्स आसान बना दिया है, सुगम बना दिया है। तो facilitate means to make easier, means आसान बनाना, सुगम बना देना, कोई चीज जो डिफिकल्ट हो करने में उसे आसान कर देना। ये वर्ड तो आप जानते होंगे, इंस्टेंस। इंस्टेंस मीन्स कोई एग्जाम्पल होता है, मीन्स कोई उदाहरण होता है आपका, ठीक है। जैसे for instance we want to tell it, tell this, यानी what for example या फॉर इंस्टेंस मीन्स उदाहरण के लिए। For instance we can say that he is a good person, यानी उदाहरण के लिए हम कह सकते हैं कि वह एक अच्छा इंसान है। This is for instance. For instance means for example, means उदाहरण के लिए। नेक्स्ट वर्ड है बच्चों एग्रवेट। एग्रवेट क्या होता है बच्चों, मान लीजिए दो लोग <clears throat> लड़ रहे हैं और जो दो लोग लड़ रहे हैं आप उनमें से एक के पास जाएँ और उसे और अधिक भड़का दें उसे, means you are adding fuel to the fire. तो आप क्या कर रहे हैं बच्चों, उस कंडीशन को, उनकी स्थिति को आप एग्रवेट कर रहे हैं, मींस और अधिक क्या बना दे रहे हैं, बदतर बना दे रहे हैं, उन्हें भड़का रहे हैं आप। This is aggravate means to make worse, means किसी चीज को बदतर बना देना, मोर सीरियस या और अधिक गंभीर बना देना, और मोर सीवियर या और उसे सीवियर कठिन बना देना, कठोर बना देना, या टू इंटेंसिफाई अर्थात उसकी जो तीव्रता है उसको और बढ़ा देना, ठीक है। ये एग्रवेट बना है, एग्रवेट एक वर्ब है, मीन्स बदतर बना देना, भड़का देना। बहुत बार कोई परिस्थिति होती है उसे लोग एग्रवेट कर देते हैं, मीन्स क्या बना देते हैं और खराब कर देते हैं। नेक्स्ट वर्ड बच्चों इनकम्पिटेंस। ये बच्चों कॉम्पिटेंस का अपोजिट है आपका। कॉम्पिटेंस मीन्स होती है क्षमता। जब आप किसी कार्य को पर्पस को पूरा करने में सक्षम हो तो आप कॉम्पिटेंट होते हैं और आपके अंदर एक कॉम्पिटेंस होता है। तो इन उसका एक प्रीफिक्स जोड़ करके एंटोनिम बना दिया गया, इनकॉम्पिटेंस हो गया, means unsuitability for a particular purpose, यानी जब आप किसी विशेष उद्देश्य के लिए अनसुटेबल हो, मीन्स क्या हो आप, अक्षम हो, अनुपयुक्त हो, तो आपके अंदर क्या एक प्रकार की इनकॉम्पिटेंस मीन्स अक्षमता है, नपुंसकता है। जैसे मान लीजिए सरकार है, कोई निर्णय लेकर के किसी चीज को बेहतर बना सकती है, लेकिन सरकार ऐसा नहीं कर रही है, तो सरकार क्या शो कर रही है बच्चों, इनकॉम्पिटेंस शो कर रही है, मीन्स अपनी अक्षमता शो कर रही है। नेक्स्ट वर्ड है आपका टॉडलर्स। टॉडलर्स समझते होंगे, one who toddles means young children, छोटे छोटे बच्चे जो होते हैं वो टॉडलर्स होते हैं। तो टॉडलर्स छोटे छोटे बच्चे, यंग चिल्ड्रन। नेक्स्ट वर्ड है इनडेलिबल। अगर ध्यान से देखेंगे बच्चों तो ये आपका डिलीट से बना है। डिलीट मीन्स क्या होता है, किसी चीज को रिमूव कर देना, हटा देना। तो डेलिबल जो हटाया जा सकता है, रिमूव किया जा सकता हो, डिलीट किया जा सकता हो, तो इनडेलिबल अपोजिट हो जाएगा बच्चों, जिस चीज को रिमूव न किया जा सकता हो। बहुत बार ऐसा होता है ना, कोई मेमोरी आपके दिमाग में, मस्तिष्क में बैठ जाती है बच्चों, और जब वो मेमोरी बैठ जाती है तो उसे आप निकाल नहीं सकते हैं, क्योंकि वो इनडेलिबल है, अर्थात आपके मस्तिष्क से वो बाहर नहीं निकल रही है। कोई भी ऐसी घटना बच्चों जो आपके मन मस्तिष्क पर बैठी हुई है, वो निकल नहीं रही है, वो घटना क्या है, इनडेलिबल है। Means that can not be removed, यानी जो चीज निकाली नहीं जा सकती, हटाई नहीं जा सकती हो, वॉश्ड अवे, साफ नहीं की जा सकती हो, आर इरेज्ड, या जिसे मिटाया नहीं जा सकता हो, वो अमिट है। ये खुद अमिट अ यहाँ प्रीफिक्स है, अमिट जिसे मिटाया न जा सकता हो। तो बहुत सारी घटनाएँ बच्चों हमारे आपके जीवन में क्या होती, इनडेलिबल होती हैं, मीन्स अमिट होती हैं, ठीक है। जैसे जब पहली बार मैंने अपने फादर को देखा था कि वो किसी भी लेवल पे जाके मेरे को सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं, तो जो घटना हुई थी उस समय, वो घटना मेरे मन मस्तिष्क पर ऐसे बैठ गई कि वो इनडेलिबल हो गई। मीन्स क्या हो गई, अमिट हो गई, अर्थात उसे मैं आज तक अपने मस्त मस्तिष्क से निकाल नहीं पाया बच्चों, वो घटना हमेशा मेरे मस्तिष्क में बनी रहती है। चलिए बच्चों, तो इनडेलिबल हो गया, मीन्स वो चीज जो अमिट हो। नेक्स्ट वर्ड है बच्चों आपका सर्वाइ-, सर्वाइवर्स। सर्वाइवर समझ सकते हैं, सर्वाइव से बनाया बच्चों। सर्वाइव क्या होता है, जिंदा रहना, बचे रहना, बने रहना, यही होता है ना। तो सर्वाइवर जो लोग जिंदा बचे हुए हों वो सर्वाइवर्स होते हैं। तो people who survive जीवित लोग। जैसे अभी ये घटना हुई जिसमें 16 माइग्रेंट वर्कर्स की डेथ हो गई बच्चों, अनफॉर्चुनेट डेथ हो गई, तो उसमें जो सर्वाइवर्स थे, अर्थात जो उनमें बचे हुए मजदूर थे, उन्हें हम क्या कहेंगे बच्चों? सर्वाइवर्स कहेंगे। जो भी किसी घटना, किसी कठिन घटना से बच निकलते हैं, उसमें बाकी कुछ लोगों की डेथ हो जाती है, कुछ लोग इंजर्ड हो जाते हैं, जो बचे रह जाते हैं उन्हें सर्वाइवर कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है आपका पेस्टिलेंस। पेस्टिलेंस क्या होता है बच्चों? महामारी, पैंडेमिक कह सकते हैं। समथिंग, कोई ऐसी चीज दैट इज डिस्ट्रक्टिव, जो विनाशकारी है, आर परनिशस। परनिशस मीन्स भी खतरनाक, मीन्स विनाशकारी। तो पेस्टिलेंस महामारी, जो इस समय आप समझ सकते हैं, आप पैंडेमिक बहुत वर्ड आपने बहुत बार यूज किया, तो वैसे ही जो कोरोना है या जो कोई ऐसी बीमारी जो महामारी के रूप में है, वो एक प्रकार की पेस्टिलेंस होती है। तो पेस्टिलेंस क्या हो जाएगा बच्चों? महामारी। नेक्स्ट वर्ड है आपका टेल स्पिन। टेल स्पिन क्या होता है? वास्तव में बच्चों एक डाउन टर्न होता है, मीन्स एक प्रकार का मोड़ होता है, लेकिन यहाँ इस Editorial के हिसाब से यह एक प्रकार का मेंटल let down है। क्या है बच्चों? मेंटल let down, यानी एक प्रकार की मानसिक निराशा कह सकते हैं। आर कोलैप्स, या जब कोई व्यक्ति मानसिक रूप से बिल्कुल टूट जाए, बिखर जाए, तो वह टेल स्पिन का शिकार हो गया। तो टेल स्पिन मीन्स मानसिक बिखराव। आप सोच सकते हैं बच्चों, जिन लोगों के वो परिजन रहे होंगे वो कहीं न कहीं उसी टेल स्पिन के क्या हुए होंगे, शिकार हुए होंगे, मानसिक रूप से क्या हो गए होंगे, बिल्कुल टूट गए होंगे। This is tail spin. Nap तो आप बचपन से जानते होंगे, झपकी लेना होता है वास्तव में। तो इसी टू बी ऑफ गार्ड, जब आप झपकी लेते हैं ना तो अपने आसपास की परिस्थितियों से आप लापरवाह हो जाते हैं। तो यहाँ वर्ब के रूप में है नैप। नैप मीन्स लापरवाह होना, झपकी लेना। अक्सर जब आपकी रात की नींद पूरी नहीं होती और अपनी क्लासेस वगैरह में बैठे होते हैं ना, तो देख रहे होंगे टीचर्स पढ़ा रहे होते हैं और आपको क्या रही होती है, नींद आ रही है। हल्की नींद जो होती है ना, वही आपकी नैप होती है, मीन्स झपकी लेना। नेक्स्ट वर्ड आपका टेनुअस, समझते होंगे टेनुअस मीन्स कमजोर, हैविंग लिटिल स्ट्रेंथ, अर्थात जिसमें बहुत ताकत ना हो। फिल्म से ये इंपॉर्टेंट वर्ड बच्चों, कमजोर, वीक तो आप जानते ही हैं, अर्थात जो चीज़ टेनुअस है वो बहुत कमजोर है। जैसे आप, अ, अगर एग्जाम्पल के रूप में ले सकते हैं तो आप कह सकते हैं बच्चों, आजकल के जो आपस के रिश्ते होते हैं ना, उन रिश्तों में जो धागा होता है रिश्तों का, वो बहुत टेनुअस होता है, मीन्स बहुत कमजोर होता है। आप देखते होंगे बहुत जल्दी वो रिश्तों का जो धागा होता है वो टूट जाया करता है और लोग एक दूसरे से अलग हो जाया करते हैं। क्यों? क्योंकि उनके बीच में जो स्ट्रेंथ है, बॉन्ड है ना, वो बॉन्ड बहुत मजबूत नहीं, बहुत स्ट्रांग नहीं। वो बॉन्ड क्या है उनके बीच में बच्चों? टेनुअस है, मीन्स बहुत हल्का है, कमजोर है वो।
नेक्स्ट वर्ड है बच्चों आपका वनरस। वनरस मीन्स क्या होता है? जो चीज भारी भरकम हो, मीन्स आपके लिए दुर्भर हो, कठिन हो बहुत, वो वनरस होता है। बहुत जिम्मेदारी भरा कह सकते हैं, उबाऊ जिसको कह सकते हैं आप, वो वनरस होता है। जैसे बहुत बार आप कोई कार्य करते करते ऊब जाते हैं, वो कार्य आपको बहुत भारी लगने लगता है, कष्टदायक लगने लगता है, दुर्भर हो जाता है उस कार्य को करना। This is onerous. तो इन्वॉल्विंग, इम्पोजिंग और कॉन्स्टिट्यूटिंग अ बर्डन, वो चीज जिसमें कोई न कोई भार हो बच्चों, कष्ट हो, जो ट्रबलसम हो, मीन्स कष्टदायक हो, वो वनरस होता है आपका, मीन्स कष्टदायक, दुर्भर। जिंदगी कभी-कभी क्या हो जाती है बच्चों, वनरस हो जाती है, और जब जिंदगी वनरस हो जाती है तो इंसान के मन में तमाम तरीके के गलत ख्यालात उत्पन्न होते रहते हैं। तो जिंदगी को भी वनरस न होने दें बच्चों, हमेशा इसको कहीं न कहीं जेनरस रहने दें, मीन्स ऊर्जावान बने रहें, दिल से बड़े बने रहें, लोगों के प्रति सहिष्णु बने रहें, ठीक है। और सेकंड लास्ट वर्ड है आपका बच्चों गेट बाई। गेट बाई क्या होता है? निर्वहन करना, जैसे इतना कमा लेना कि आपका खर्चा जो है वो क्या होता रहे बच्चों, चलता रहे, ये गेट बाई होता है। Get by means to make ends meet, अर्थात इतना गुजर बसर कर लेना कि आपका खर्च जो है वो आसानी से क्या होता रहे, चलता रहे। This is get by. और लास्ट वर्ड है वेंचर आपका। वेंचर क्या होता है बच्चों? एन अंडरटेकिंग इन्वॉल्विंग चांस, यानी कोई भी ऐसा अंडरटेकिंग, यानी कोई भी ऐसा कार्य बच्चों, कोई भी ऐसा अंडरटेक जो आप कार्य करने जा रहे हो, अगर उस कार्य में आपको ऐसा लगे कि उस कार्य में बहुत अधिक रिस्क है, क्या है बच्चों, बहुत रिस्क है, तो आप तुरंत समझ जाएँ वो कार्य आप, उस कार्य में आपको वेंचर शो करना है। तो वेंचर मीन्स बच्चों यहाँ नीचे लिखा होगा, वेंचर मीन्स कोई भी ऐसा जोखिम भरा कार्य, अर्थात जिसमें आपको चांस या रिस्क लेना पड़े, वो क्या होता है, वेंचर होता है। वेंचर मीन्स जोखिम भरा, मीन्स कठिनाई से भरा हुआ, रिस्क से भरा हुआ कार्य, ठीक है। तो हमारे पास जो वर्ड्स आज के हैं फिर से देख लें जल्दी से, और फिर हम सीधे Editorial पे आ जाते हैं। वर्ड्स हमारे पास हैं, जो पहला वर्ड हमारा है वो है स्ट्रू। स्ट्रू मीन्स क्या हो गया बच्चों, याद हो गया? स्ट्रू मीन्स बिखेर देना, means to spread by scattering. Flip flops याद हो गए, जब आप अचानक परिवर्तन करें, अर्थात एक उलट की अवस्था आ जाए, जो अवस्था थी उससे पहले वाली अवस्था आ जाए, तो ये आपका फ्लिप फ्लॉप होता है, मीन्स सडन रिवर्सल होता है। फैसिलिटेट क्या हो गया, जब आप किसी प्रक्रिया को बहुत आसान बना देते हैं तो आप उसे फैसिलिटेट कर देते हैं। इंस्टांस क्या होता है बच्चों, एक प्रकार का एग्जाम्पल होता है, मीन्स उदाहरण होता है आपका।
एग्रवेट क्या हो गया? जब आप किसी परिस्थिति को और बदतर बना देते हैं, उसे भड़का देते हैं, तो आप उसे एग्रवेट कर देते हैं। इनकम्पिटेंस, जब किसी के अंदर अक्षमता हो, नपुंसकता हो, तो वो इनकम्पिटेंस होता है। टॉडलर्स कौन होते हैं बच्चों? जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, यंग चिल्ड्रन होते हैं, वो टॉडलर्स होते हैं। इनडेलिबल क्या है? कोई ऐसी चीज जो आपके मन मस्तिष्क से मिटाई नहीं जा सकती हो, अमिट हो, वो क्या है? इनडेलिबल है। सर्वाइवर्स कौन होते हैं? जो किसी घटना में जिंदा बच जाते हैं वो लोग सर्वाइवर्स होते हैं, क्योंकि वो सर्वाइव कर गए, बच गए वो लोग। पेस्टिलेंस क्या है बच्चों? एक प्रकार की परनिसस या डिस्ट्रक्टिव कोई चीज जो हो वो महामारी पेस्टिलेंस कहलाती है। टेल स्पिन क्या है बच्चों? मानसिक रूप से जो आदमी का बिखरना होता है, टूट जाना होता है, वो एक टेल स्पिन होता है। नैप समझते होंगे, झपकी लेना या किसी चीज के प्रति आसपास की परिस्थितियों से लापरवाह होना मीन्स नैप करना। टेनुअस क्या होते हैं? जो रिश्ते बहुत कमजोर हैं वो टेनुअस रिलेशंस होते हैं, मीन्स कमजोर। वनरस क्या है? जब रिश्ते कमजोर हो जाते हैं ना, तो जिंदगी आपकी क्या हो जाती है? वनरस हो जाती है, मीन्स ट्रबलसम हो जाती है, बर्डनसम हो जाती है। और जब बर्डनसम हो जाती है तो गेट बाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है बच्चों, मीन्स निर्वहन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और जब निर्वहन करना बहुत मुश्किल हो जाता है तो ज़िंदगी में आपको बहुत सारे वेंचर्स लेने पड़ते हैं, मीन्स जोखिम से भरे हुए कार्य करने पड़ते हैं। ठीक है, चलिए आते हैं बच्चे, Editorial आज का हमारा है, Editorial ऑफ टुडे, ये सामने आपके दिख रहा है, ये है बच्चों आपका आज का Editorial है ट्रेजेडी ऑन द ट्रैक्स, यानी जो रेल की पटरियों पर ट्रेजेडी हुई, दुखांत घटना हुई, उस पर ये Editorial है on the killing of 16 migrant workers. और ये उन 16 मजदूरों की मौत पर लिखा गया है जो उस रेलवे ट्रैक पर क्या हो गए, मर गए, उनका एक्सीडेंटली मतलब एक्सीडेंट हो गया वो। नेक्स्ट आपके इसकी मेन हेडिंग, सब हेडिंग है स्टेट सपोर्ट, यानी राज्य का जो सपोर्ट है, मीन्स समर्थन है, साथ है, सहारा है। गुड कम्युनिकेशन मीन्स अच्छा संवाद, स्ट्रेटजी यानी ऐसी रणनीति, यानी ऐसी रणनीति बच्चों जिसमें स्टेट का क्या हो, आपको सपोर्ट हो, मीन्स राज्य आपको सपोर्ट करे। गुड कम्युनिकेशन और आपसे यानी लोगों से अच्छे तरीके से उनसे संवाद स्थापित किया जाए, ऐसी रणनीति, ऐसी स्ट्रेटजी आर वाइटल. क्या है बच्चों? बहुत वाइटल। वाइटल आप पढ़े होंगे, वाइटल में महत्वपूर्ण, जो बच्चे बच्चों अच्छी वर्ड पावर करना चाहते हैं, बेहतर करना चाहते हैं, वो बच्चे मेरा शुरू से जो पहला सेशन है देखते जाएं, स्पेशली जो वर्ड्स मैंने दिए देखते जाएंगे तो ये सारे वर्ड्स अपने आप धीरे धीरे आपके आसान हो जाएंगे। और फिर मैं कहूंगा बच्चों, Editorial ब्रह्मास्त्र है अगर आपको इंग्लिश को अच्छा बनाना है तो इंग्लिश जो इंग्लिश एडिटोरियल्स होते हैं द हिंदू के या द टाइम्स ऑफ इंडिया वगैरह के, आप इन्हें पढ़ें और आपके कुछ समय के अंतराल पर आपकी वर्ड पावर, आपका ग्रामर बहुत अच्छा न हो जाए तो आप कहिएगा। गारंटी रखिए बच्चों कि मतलब Editorial एक पैनेशिया है, एक ब्रह्मास्त्र है आपका। देखें बच्चों, तो अगर आप स्टेट सपोर्ट देते हैं, राज्य आपका साथ देता है, गुड कम्युनिकेशन देते हैं, मीन्स अच्छा संवाद स्थापित करते हैं, तो ये एक स्ट्रेटजी जो है, यानी ऐसी रणनीति, आर आर देखिए क्यों लगा बच्चों, क्योंकि हमारे पास दो सब्जेक्ट्स हैं, एक स्टेट सपोर्ट के रूप में और एक गुड कम्युनिकेशन के रूप में। वैसे यहाँ एंड देना चाहिए था उनको, ये मैंने कहा हेडलाइंस जो होती हैं वो थोड़ी सी अलग होती हैं। तो आर वाइटल, ये दोनों चीजें ऐसी रणनीति क्या है बच्चों, आर वाइटल बहुत महत्वपूर्ण है to end the migrant labour crisis. To end यहां वर्ब के रूप में है, टू एंड समाप्त करने के लिए द माइग्रेंट लेबर क्राइसिस, यानी जो प्रवासी मजदूरों का संकट है बच्चों, उस संकट को समाप्त करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्या बहुत महत्वपूर्ण है? स्टेट सपोर्ट और गुड कम्युनिकेशन की स्ट्रैटेजी, यानी सिंपल उल्टा बोल दें, नहीं अगर आप उन माइग्रेंट लेबर क्राइसिस को समाप्त करना चाहते हैं तो आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए कि राज्य हमको, आपको, मजदूरों को समर्थन दे और उनके साथ क्या करे बच्चों, अच्छे तरीके से संवाद स्थापित करे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। The tragedy, the tragedy means वो दुख से भरी हुई घटना, मीन्स वो एक्सीडेंट जो लोगों के लिए बहुत ही शॉकिंग था। तो वो ट्रेजेडी, वो दुख से भरी घटना, दुखांत घटना ऑफ 16 स्ट्रीवन बॉडीज, कौन सी घटना बच्चों, जिसमें 16 छितराए हुए, बिखरे हुए शरीर थे, मीन्स मृत शरीर थे, ऑन अ रेलवे ट्रैक। कहां बच्चों थे वो? On a railway track. Railway track means railway की पटरी पर। यानी वो दुख की घटना जिसमें 16 मृत शरीर जो थे बिखरे हुए थे on a railway track in Maharashtra, यानी महाराष्ट्र में रेलवे ट्रैक पर, रेल की पटरी पर, ऑन फ्राइडे मॉर्निंग। कब बच्चों? फ्राइडे की मॉर्निंग को, यानी फ्राइडे की मॉर्निंग को 16 जो बिखरे हुए शरीर थे रेलवे ट्रैक पर, बिखरे हुए मीन्स ऐसे ही पड़े हुए थे, वो जो ट्रेजेडी थी बच्चों, आप देखिए आपसे पहले सब्जेक्ट है ना, वो जो उनकी ट्रेजेडी थी हैज बीन, इसलिए देखिए हैज बीन हो गया बच्चों, ठीक है, द ट्रेजेडी आपका सिंगुलर था, यानी वो दुख से भरी घटना जिसमें हमने देखा कि 16 छितराए हुए, बिल्कुल बिखरे हुए शरीर पड़े हुए थे on railway track in Maharashtra, Maharashtra के रेलवे ट्रैक। और ये घटना कब हुई थी बच्चों? ऑन फ्राइडे मॉर्निंग। ये देखिए क्या है आपका एडवर्ब ऑफ टाइम है, इसीलिए लास्ट में लिया गया। तो वो घटना जो थी has been in the making, वो घटना मन मस्तिष्क पे बिल्कुल उत्पन्न हो रही, मींस बनी रह रही है। फॉर वीक्स नाउ, कब से बच्चों? सप्ताहों से। यानी एक तरह से कहें, कहें इनका जो सेंस है कहने का, यानी फॉर वीक्स नाउ, अब से सप्ताहों तक ये घटना दिलो दिमाग पर छाई रहेगी, मेकिंग में रहेगी, यानी एक प्रोसेस में रहेगी, चलती रहेगी ये सोच, ये घटना। कौन सी? जिसमें 16 बिखरे हुए शरीर थे, कहाँ? रेलवे ट्रैक पर। किस जगह पर? महाराष्ट्र में। कब? ऑन फ्राइडे मॉर्निंग। तो ये बहुत ही दुख से भरी घटना है बच्चों, आप सोच के देखें। गलती उन मजदूरों के बच्चों रेलवे ट्रैक पे चल रहे थे, लेकिन अभी आप समझेंगे तो आप ये समझ जाएँगे उनके रेलवे ट्रैक पर चलने की पीछे जो नादानी थी वो क्यों उन्होंने की। चलिए देखिए बच्चों, द सेंटर मीन्स केंद्र सरकार एंड सेवरल स्टेट्स, और बहुत सारे राज्य। जब भी बच्चों सेवरल देखें तुरंत समझ जाएँ कि इसके बाद आपका क्या आएगा, प्लूरल नाउन ही आएगा, ठीक है। और यहाँ दो सब्जेक्ट्स हो गए, एक द सेंटर हो गया और दूसरा सेवरल स्टेट्स, और सेवरल स्टेट्स ऑलरेडी प्लूरल है, इसलिए यहाँ देखिए हैव बीन है, है ना। The centre and several states, यानी जो केंद्र सरकार है और सेवरल स्टेट्स जो बहुत सारे अनेक राज्य हैं, हैव बीन एंगेज्ड, यानी वो लिप्त रह रहे हैं, लिप्त हुए हैं इन फ्लिप फ्लॉप्स, किनमें बच्चों? बार बार अपने निर्णयों को पलटने में, नहीं बार बार वो एक दूसरे पर एक तरह से लिपापोती कर रहे हैं, ऑन फैसिलिटेटिंग, किस चीजों के लिए? आसान बना देने के लिए, the return of migrant workers, किस चीज को आसान बनाने के लिए? द रिटर्न, वापसी को, किनकी वापसी को? ऑफ माइग्रेंट वर्कर्स, उन प्रवासी मजदूरों की वापसी को, टू देयर होम्स, कहां के लिए बच्चों? अपने उनके घरों के लिए। कुछ बच्चों के मन में आएगा बच्चों कि सर होम के पहले तो यहाँ टू लगा हुआ है, नहीं बच्चों, ये होम के पहले लगा है, लेकिन तभी जब इसके पहले आपने एक पॉजिटिव एडजेक्टिव ले लिया बच्चों। आप होम के पहले डायरेक्ट टू का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आप एट होम करते हैं लेकिन टू होम नहीं होता, लेकिन तब आप टू लगा सकते हैं यदि होम के पहले, होम के पहले आपने क्या कर दिया हो, कोई पॉजिटिव एडजेक्टिव लगा दिया, तब आप टू लगा सकते हैं, ठीक है। ये लाइन फिर से देखते हैं।
करें the centre and several states, जो केंद्र है और जो कई सारी सरकारें हैं, राज्य सरकारें हैं, have been engaged in flip flops, यानी वो उलटफेर की स्थिति में रह रहे हैं, अर्थात कहीं कहीं वो अनिर्णय की अवस्था में, फ्लिप फ्लॉप्स यानी कहीं कहीं वो निर्णयों को बार बार क्या कर रही हैं बच्चों, चेंज कर रही हैं। किनके, किस चीज पर उनके निर्णय उलट पलट के हो रहे हैं, उलट फेर के शिकार हो रहे हैं, अनफैसिलिटेटिंग यानी सुविधा संपन्न बनाने के लिए, यानी आसान बनाने के लिए और सुगम बना देने के लिए, किस चीज को, the return of migrant workers, यानी उन प्रवासी मजदूरों की वापसी को आसान बना देने के लिए जो केंद्र है और राज्य सरकारें हैं वो आपस में फ्लिप फ्लॉप्स कर रही हैं, यानी कभी निर्णय लेती हैं तो कभी उसे क्या कर देती हैं, पलट देती हैं। कौन से माइग्रेंट वर्कर्स के लिए बच्चों, कहाँ की वापसी के लिए, टू their homes, जो माइग्रेंट वर्कर्स कहाँ आना चाहते हैं, अपने घर आना चाहते हैं। इन द प्रेजेंट इंस्टेंस यानी इस वर्तमान घटना में, है ना बच्चों, इन द प्रेजेंट इंस्टेंस, इस वर्तमान घटना में द वर्कर्स, वो जो मजदूर थे, एट अ कंपनी, अभी देखिए वर्ब नहीं आई बच्चों, ध्यान रखिएगा, वर्ब जब भी आएगी द वर्कर्स के अनुसार आएगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रीपोजिशन है तो इसके बाद के अनुसार नहीं आएगी। तो वर्तमान उदाहरण में क्या हुआ कि द वर्कर्स, वो जो मजदूर थे, at a company in Jalna in Maharashtra, नहीं महाराष्ट्र के जालना की एक कंपनी में जो वर्कर्स थे, काम करने वाले जो मजदूर थे, वर, देखिए आए ना बच्चों, वर्कर्स के अनुसार वर, वो मजदूर were walking on the track, वो मजदूर कहाँ चल रहे थे बच्चों, रेल की पटरी पर चल रहे थे, टू देयर फैमिलीज, कहाँ जाने के लिए बच्चों, अपने परिवारों के पास जाने के लिए, इन मध्य प्रदेश। और उनके परिवार कहाँ थे बच्चों, मध्य प्रदेश में थे, some 800 kilometre away, some means लगभग भी होता है, यानी लगभग 800 किलोमीटर दूर थे वो परिवार उनके, आफ्टर द नेशनल लॉकडाउन। और ये बच्चों कब से ये दूर थे, जब से नेशनल लॉकडाउन यानी राष्ट्रीय बंदी जब से हुई तब से वो अपने परिवारों से दूर थे, इसलिए वो रेलवे ट्रैक पर चल रहे थे, were walking on the railway, railway track पर चल रहे थे ताकि अपनी उन परिवारों से मिल सकें जो परिवार कहाँ रह रहे थे बच्चों, मध्य प्रदेश में। और ये महाराष्ट्र से कितनी दूर, जालना से कितने दूर था बच्चों, 800 किलोमीटर अवे दूर। अवे क्या है बच्चों, एडवर्ब ऑफ प्लेस है, नहीं 800 किलोमीटर दूर थे। और ऐसा कब से हो रहा था बच्चों, आफ्टर द नेशनल लॉकडाउन, यानी जब राष्ट्रीय बंदी हुई, सिंस मार्च, यानी कब से, मार्च से, डीरेल्ड दियर लाइवलीहुड, जिसकी वजह से उनकी आजीविका, उनका जो जीवन था बच्चों, डीरेल्ड हो गया, डीरेल्ड पटरी से उतर गया बच्चों। फिर से देखें आप, करें इन द प्रेजेंट इंस्टेंस, यानी इस वर्तमान उदाहरण में द वर्कर्स, जो वर्कर्स थे एट अ कंपनी, कहां बच्चों? उस कंपनी में, इन जालना, जो कंपनी कहां थी बच्चों? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के जालना में वो workers were walking on the track, यानी वो ट्रैक पर चल रहे थे, पटरी पर चल रहे थे, to their families in Madhya Pradesh. किनसे मिलने के लिए बच्चों जा रहे थे वो? मध्य प्रदेश में अपने परिवारों से मिलने के लिए। सम 800 किलोमीटर अवे, और ये दूरी कितनी थी बच्चों? 800 किलोमीटर उन्हें पैदल चलना था। After the national lockdown since March derailed their livelihood. और ऐसा उन्हें क्यों करना पड़ा? क्योंकि मार्च से उनका पूरा जीवन जो था बच्चों क्या हो गया था, वो डीरेल्ड हो गया था, मीन्स पटरी से उतर गया था। द सेंटर्स इनएबिलिटी, यानी सेंटर की, केंद्र सरकार की इनएबिलिटी, उसकी अक्षमता। और देखिए फिर इनएबिलिटी के साथ बच्चों क्या लगा है, टू, ठीक है। तो केंद्र सरकार की जो अक्षमता है किस चीज के बच्चों, टू क्लियरली कम्युनिकेट। बच्चों ये मॉडर्न इंग्लिश जो मैं बार-बार आपसे कह रहा हूं, रूल है आपका कि आप इन्फिनेटिव्स के बीच में, यानी टू और वर्ब के बीच में आप एडवर्ब का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। लेकिन यहां देखिए स्प्लिट इन्फिनेटिव का दोष दिया गया है जो मॉडर्न इंग्लिश में मान्य हो रहा है। इसलिए मैंने कहा इंग्लिश बदल रही बच्चों, या तो खराब हो रही है या फिर बदलाव का शिकार हो रही है। देखें फिर से, द सेंटर्स इनएबिलिटी, यानी केंद्र सरकार की जो अक्षमता है टू क्लियरली कम्युनिकेट, किस चीज में बच्चों, स्पष्ट संवाद स्थापित करने में, टू द पब्लिक, किनके साथ, लोगों के साथ, जनता के साथ, एंड स्टेट्स और राज्यों के साथ। द पर्पज, कौन सा संवाद स्थापित करने में, कि वो उद्देश्य, यानी उस उद्देश्य पर वो बात करें, एंड प्रोटोकॉल, और उस व्यवस्था पर बात करें, सुनिश्चित नियमों पर बात करें, ऑफ द लॉकडाउन, किनके सुनिश्चित नियम बच्चों, इस लॉकडाउन के। Every step of the way, हर एक कदम जो उठाए जा रहे हैं, हर वो कदम हैज पुट पीपल थ्रू, उस कदम ने लोगों को संकट में डाला है, कंप्लीटली अवॉइडेबल हार्डशिप, एक ऐसा संकट बच्चों कंप्लीटली अवॉइडेबल, जिस संकट से पूरी तरीके से बचा जा सकता था, हार्डशिप यानी कठिनाई, यानी एक ऐसी कठिनाई में पुट थ्रू कर दिया, उन्हें डाल दिया है, जिस कठिनाई से अवॉइडेबल कंप्लीटली, यानी पूरी तरह से क्या हुआ जा सकता था, बचा जा सकता था। फिर से देखें बच्चों, करें the centre inability, the centre's inability, यानी सेंटर की अक्षमता। कौन सा अक्षमता? To clearly communicate to the public and states, कि वो लोगों से और राज्यों से क्या करे बच्चों, स्पष्ट बातचीत करे। द पर्पस, उद्देश्य के बारे में, and protocol of the lockdown, कि और इस लॉकडाउन का जो कुछ सुनिश्चित नियम है उनके बारे में बात करे। एवरी स्टेप, यानी उसकी वजह से चूँकि बात नहीं कर रही, उसकी अक्षमता साबित हो रही है, इसलिए every step of the way, हर कदम जो है रास्ते का, has put people through completely avoidable hardship. सरकार के इस अक्षमता ने क्या किया बच्चों, लोगों को एक ऐसे संकट में डाल दिया जो संकट क्या अवॉइडेबल था, उससे बचा जा सकता था और पूरी तरह से बचा जा सकता था। ठीक है, वर्ड पावर जरूर देखें बच्चों, काम आएगा आपको। जैसे आपने देखा पुट थ्रू, यहाँ पे फ्रेजल वर्ब का प्रयोग किया गया था बच्चों, दिखा रहा हूं मैं आपको, ये आपका था ये, यहाँ पुट पीपल थ्रू, यानी पुट समवन थ्रू मीन्स मुसीबत में डाल देना, कठिनाई में डाल देना। अवॉइडेबल समझते होंगे, जिसको अवॉइड किया जा सकता हो, बचा जा सकता हो। हार्डशिप कठिनाई। दिस गवर्नेंस, ये जो शासन है, यानी ये जो शासन है फेलियर, इसकी जो असफलता है, यानी कंपाउंड नाउन हो गया ना बच्चों, गवर्नेंस फेलियर, यानी इस शासन की जो असफलता है वाज, चूँकि फेलियर बच्चों यहाँ पे क्या सिंगुलर, तो वाज आ गया। ये जो शासन की असफलता है वाज एग्रेवेटेड, ये असफलता और अधिक बदतर हो गई बच्चों, और अधिक बुरी हो गई बाई, किसको पैसिव वॉइस देखिए है ना, बाई सेवरल स्टेट्स, किनके द्वारा, कई सारे राज्यों के द्वारा। क्यों ये असफलता और बदतर हो गई? ईदर, या तो due to lack of capacity, या तो उनके अंदर वो क्षमता नहीं थी इसलिए वो ऐसा नहीं कर सके, आर इनकम्पिटेंस, या फिर वास्तव में वो करना ही नहीं चाहते थे बच्चों, उस उद्देश्य को पूरा ही नहीं करना चाहते थे इसलिए ऐसा हो गया। यानी ये जो सरकार की असफलता है, शासन की असफलता है बच्चों, वो किसके कारण हुई और बदतर क्यों हो गई? क्योंकि कई सारी जो राज्य सरकारें थीं या तो कैपेसिटी के अभाव के कारण या इनकम्पिटेंस के कारण, मीन्स नपुंसकता, अक्षमता के कारण वो फेलियर जो था, गवर्नेंस फेलियर, और अधिक क्या हो गया बच्चों, बढ़ गया, बदतर हो गया वो। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। द साइट, साइट मीन्स बच्चों दृश्य, द साइट ऑफ, अब जैसे ऑफ आया ना तुरंत समझ जाएँ कि आगे जो भी वर्ब होगी बच्चों वो साइट के अनुसार ही सिंगुलर रहेगी।
The sight of an endless stream of migrant labourers, यानी वो दृश्य, कौन सा दृश्य बच्चों? Of an endless stream of migrant workers, जिसमें लेबरर्स, जिसमें बच्चों वो जो प्रवासी मजदूर थे उनका एक असीमित मीन्स अथाह लाइनें कह सकते हैं, अथाह भीड़ जो थी वो चली जा रही थी, इसका दृश्य जो था। और आगे हम देखते हैं सम ऑफ देम, जिनमें से कुछ कैरिंग टॉडलर्स, समझ रहे होंगे हु वर कैरिंग टॉडलर्स, इनमें से कुछ अपने छोटे-छोटे बच्चों को लिए हुए थे। एंड द इन्फर्म, और इन्फर्म यानी वो लोग जो कमजोर थे, अशक्त थे बच्चों, विकलांग दिव्यांग की श्रेणी में आएँगे वो लोग walking towards India's poorer regions, walking towards यानी जो चल रहे थे किस तरफ बच्चों, पुअरर रीजन्स, भारत के गरीब क्षेत्रों की तरफ, यानी एक तरह से कह सकते हैं मुंबई वगैरह से, दिल्ली वगैरह से, यूपी बिहार की तरफ चले आ रहे थे, एक स्ट्रीम, एंडलेस स्ट्रीम के रूप में, मींस एक प्रवाह के रूप में, फ्रॉम इट्स इकोनॉमिक सेंटर्स। और वो कहां से आ रहे थे बच्चों? ऐसे सेंटर्स से जो इकोनॉमिक थे, मींस कहीं कहीं अर्थव्यवस्था के लिहाज से, आर्थिक लिहाज से बेहतर थे। विल, अब देखिए बच्चों ये द साइट का जो वर्ब है ना वो यहां है, वो दृश्य will remain an indelible memory, यह एक अमिट याद बन के रहेगी ऑफ दिस इनेप्ट, इस अक्षम एंड इनसेंसिटिव अप्रोच और असंवेदनशील सोच की, that had not taken their particular circumstances into account. Take into account मैंने पढ़ाया था बच्चों, मीन्स किसी चीज को अपने संज्ञान में लेना, मुझे लग रहा है लेकिन ये लाइन बड़ी हो रही तो आप फिर से देख लें। करें द साइट यानी वो दृश्य, कौन सा दृश्य बच्चों? Of an endless stream of migrant labour. समझ सकते हैं बच्चों, जब अथाह भीड़ के रूप में वो प्रवासी मजदूर क्या हो रहे थे बच्चों, चले जा रहे थे। Some of them carrying toddlers, उनमें से कुछ छोटे-छोटे बच्चों को लिए हुए थे। एंड द इन्फर्म, और कुछ जो थे वो इन्फर्म यानी उसमें अशक्त थे, कमजोर थे। वॉकिंग, ये वॉकिंग किसके लिए बच्चों है? उन्हीं लेबरर्स के लिए। Walking towards India's poorer regions, और ये किस तरफ जा रहे थे बच्चों? भारत के उन क्षेत्रों की तरफ जो गरीबी से युक्त है, मीन्स जहां गरीबी ज्यादा है। फ्रॉम इट्स इकोनॉमिक सेंटर्स, और ये म-, मजदूर कहां से जा रहे थे? ऐसी जगहों से जो वास्तव में अर्थव्यवस्था के लिहाज से बेहतर थे। और ये दृश्य जो है बच्चों will remain an indelible memory, हमारे मस्तिष्क में एक अमिट छाप के रूप में बना रहेगा of this inept and insensitive approach. कि वो दृश्य क्यों आया बच्चों? क्योंकि एक यह अयोग्य और असंवेदनशील सोच का परिणाम था, जो सोच Had not taken their particular circumstances into account, जिस सोच ने क्या नहीं किया था बच्चों, उनकी परिस्थिति को did not take into account, अपने संज्ञान में नहीं लिया था कि उन मजदूरों का क्या होगा। ऐसी इनेप्ट और इनसेंसिटिव अप्रोच, यानी ऐसी अक्षम और असंवेदनशील जो सोच है बच्चों, ये सोच will remain an indelible memory, ये हमारी दिमाग में अमिट याद के रूप में बनी रहेगी। क्यों? क्योंकि वो दृश्य कभी हम क्या नहीं कर पाएँगे बच्चों, भूल नहीं पाएँगे। कौन सा दृश्य? जिसमें अथाह माइग्रेंट लेबरर्स भीड़ के रूप में अपने बच्चों के साथ छोटे छोटे और इन्फर्म्स के साथ क्या कर रहे थे, बढ़े जा रहे थे बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। करें under orders to stop their movement at any cost. Under orders बच्चों, यानी अभी सब्जेक्ट नहीं आया बच्चों, तो प्रीपोजिशनल फ्रेज है ना, सब्जेक्ट देखिए यहां है आपका, यानी अंडर ऑर्डर्स यानी चूंकि आदेश मिले हुए थे, उस आदेश के अधीन, कौन सा आदेश बच्चों, टू स्टॉप देयर, देयर किसके लिए है, उन मजदूरों के लिए, to stop their movement at any cost, यानी आदेश दिया गया था कि किसी भी कीमत पे, किसी भी कीमत पे बच्चों उन मजदूरों के मूवमेंट को, यानी उनके आने जाने को क्या किया जाए, रोका जाए। इस आदेश के अधीन द पुलिस, जो पुलिस थे, इन मेनी प्लेसेस, कई जगहों पे फोर्स्ड देम, उस पुलिस ने उन्हें क्या दिया, किया बच्चों, बाध्य कर दिया, मजबूर कर दिया, टू वॉक बैक, कि वो जहां जा रहे हैं उससे क्या हो जाए, वापस चले जाएं। समझ सकते हैं बच्चों आप। और इससे हुआ क्या बच्चों, दिस पर्टिकुलर ग्रुप, तो ये जो, जो अभी, अ, रेलवे ट्रैक पे जिनका मतलब वो हो गया, मर गए, वो जो विशेष ग्रुप था उसने क्या किया, took to the rail track, उसने क्या किया, रेल की पटरी का रास्ता अपना लिया, टू एस्केप द पुलिस, ताकि पुलिस से क्या कर सके बच्चों, बच सकें वो। अकॉर्डिंग टू सर्वाइवर्स, और ये किसने बताया बच्चों, उन सर्वाइवर्स ने बताया, मतलब उन जो कौन थे बच्चों, जो बचे हुए लोग रह गए थे उन लोगों ने बताया। अर्थात समझ रहे होंगे ये लोग रेलवे ट्रैक से क्यों चलने लगे थे, क्योंकि जब ये सड़कों से जा रहे थे तो पुलिस ने क्या कर दिया, इन्हें वापस भेज दिया, और ये वहां रहना नहीं चाहते थे, अब किसी भी कीमत पर अपने परिवारों से मिलना चाहते थे, इसीलिए रेलवे ट्रैक से सोचे कि वहां पुलिस नहीं देखेगी और रेलवे ट्रैक से ये चलने लगे। चलिए लास्ट लाइन है बच्चों, दो यद्यपि it did not spare any effort, जबकि इससे, इस प्रयास से नहीं बचा जा सकता है, to make spectacles out of an unfolding pestilence, कि आप जो अनफोल्डिंग पेस्टिलेंस है, यानी जो सर्वविदित महामारी है, इसके जो स्पेक्टिकल्स हैं, यानी इसके जो दृश्य हैं, इससे बचने का प्रयास नहीं बच्चों, लेकिन ईच गवर्नमेंट अनाउंसमेंट, हर एक सरकार की जो घोषणा है अबाउट द लॉकडाउन, किसके बारे में? लॉकडाउन के बारे में, threw even the educated people into a tailspin, उसने शिक्षित लोगों को भी थ्रू क्या कर दिया, फेंक दिया, पटक दिया बच्चों, इनटू अ टेलस्पिन, किसमें? एक मानसिक बिखराव में। यानी हम इस चीज से नहीं बचना चाहते हैं, लेखक कह रहे हैं हम इस चीज से नहीं बचना चाहते हैं कि जो दृश्य हैं ये अनफोल्डिंग पेस्टिलेंस यानी सर्वविदित महामारी के दृश्य हैं, सब लोग जानते हैं, लेकिन ईच गवर्नमेंट अनाउंसमेंट, हर सरकार की जो अनाउंसमेंट या सरकार की हर एक घोषणा जो है अबाउट द लॉकडाउन, किसके बारे में बच्चों? लॉकडाउन के बारे में, threw even the educated public into a tailspin, उससे अशिक्षित तो छोड़िए, शिक्षित लोगों को भी कहीं कहीं मानसिक कष्ट हुआ। एंड और रिक्वायर्ड न्यूमरस क्लैरिफिकेशंस, और इसके लिए बहुत सारे अनगिनत क्लैरिफिकेशंस यानी स्पष्टीकरणों की जरूरत पड़ी, एंड अमेंडमेंट्स, और इसमें कई सारे क्या करने पड़े बच्चों, परिवर्तन करने पड़े। ठीक है, समझ रहे होंगे आप। टू आर्ग्यू, देखिए बहुत अच्छी लाइन है बच्चों यहां पे, देखिएगा टू आर्ग्यू ये सब्जेक्ट है बच्चों यहां पे, ठीक है, और आगे इसका वर्ब मिलेगा। टू आर्ग्यू यानी ये तर्क करना, ये तर्क देना, कौन सा तर्क बच्चों? दैट की this is a once in a century event, यानी ये तर्क देना कि ऐसी इवेंट, ऐसी घटना जो है ये सदियों में एक बार होती है। That caught even developed countries napping, और इस घटना ने तो विकसित देशों को भी अपने नैपिंग में यानी लापरवाही की वजह से उनको ले लिया था अपनी चपेट में। तो ये तर्क देना could at best be a tenuous defence, या वास्तव में अगर देखा जाए तो यह एक टेनुअस डिफेंस है, मीन्स कहीं न कहीं कमजोर अपने आप को सुरक्षित करने का तरीका है बच्चों। फिर से देखें लाइन है और अच्छी लाइन है, मैं फिर से कहूंगा, देखें यहां आपको क्या बताया जा, जा रहा है बच्चों। सरकार ये तर्क दे सकती है ना, टू आर्ग्यू ये तर्क दे सकती है दैट की this is a once in a century event, की ऐसी घटनाएं तो सदियों में एक बार होती हैं। That caught even developed countries napping, और ये भी तर्क दिया जा सकता है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज है वो भी इसके शिकार हो गए। लेकिन टू आर्ग्यू ये तर्क देना could at best be a tenuous defence, यानी कितनी भी अच्छी तरीके से आप ये तर्क दे लें बच्चों, लेकिन आपका यानी सरकार का ये तर्क टेनुअस डिफेंस है, यानी अपने आप को सुरक्षित करने का एक कमजोर तरीका है बच्चों। ठीक है, यानी आप ये कह के नहीं बच सकते हैं कि देखिए सदियों में तो ऐसा एक ही बार होता है, कभी-कभी होता है, इसलिए लोगों को भी कहीं ना कहीं परेशानियां होंगी। क्यों?
देखिए, इवन आफ्टर it, it सरकार के लिए बच्चों, even after it woke, woke में समझ जाग जाना, it woke from the slumber, slumber means बच्चों गहरी निद्रा, यानी even after it woke from the slumber, यानी इसके बावजूद कि यह अपनी उस गहन निद्रा से जगी, एंड अनाउंस्ड और घोषित किया। क्या घोषित किया बच्चों? स्पेशल ट्रेन्स के विशेष ट्रेनें चलाई जाएँगी टू फेरी द स्ट्रैंडेड, यानी जो असहाय फंसे हुए लोग हैं उनको लाने ले जाने के लिए, एंड स्टार्विंग वर्कफोर्स, और जो भूख से परेशान कामगार लोग हैं उनको लाने ले जाने के लिए ट्रेन चलाएगी, ऐसा इसने अनाउंस किया। यानी यह जगी अपनी उस निद्रा से और स्पेशल ट्रेन चलाने का इसने अनाउंस किया कि जो स्ट्रैंडेड लोग हैं और स्टार्विंग वर्कफोर्स है टू देयर होम्स, उनको उनके घरों पर पहुंचाया जाएगा। लेकिन इसके इवन इसके बावजूद कंफ्यूजन रेंड, अभी भी किसका शासन है बच्चों? कंफ्यूजन रेंड, यानी हर तरफ क्या पसरा हुआ है? कंफ्यूजन मीन्स भ्रम फैला हुआ है। रेन मीन्स समझते हैं शासन होना, हर तरफ भ्रम फैला हुआ है। वंडरस पेपर वर्क यानी बर्डनसम ट्रबलसम पेपर वर्क, यानी जो, अ, बोझ से भरा हुआ, यानी एक तरह से उब-, उबन से भरा हुआ जो पेपर वर्क है, यानी बहुत सारी कागजी कार्यवाही है। एंड ह्यूज कॉस्ट, और ह्यूज कॉस्ट यानी बहुत अधिक क्या कह सकते हैं कॉस्ट में जो टिकटों वगैरह के आने जाने के खर्चे वगैरह थे, ये जो बड़े खर्चे थे वर हीप्ड, लाद दिए गए ऑन these helpless citizens, किनके ऊपर बच्चों? इन अभागे नागरिकों के ऊपर, बेचारे नागरिकों, नागरिकों के ऊपर। आप कभी सोचिएगा बच्चों ना, ये हैपलेस जो है, हैपलेस हैप से बना है। हैप मीन्स जानते हैं क्या होता है? हैप मीन्स भाग्य होता है, तो हैप्पी मीन्स भाग्यशाली अर्थात खुश, तो हैपलेस अभागे। फिर से देखें बच्चों, वनरस पेपर वर्क यानी भारी भरकम जो कागजी कार्यवाही थी, एंड ह्यूज कॉस्ट और भारी भरकम खर्चे वर हीप्ड, लाद दिए गए ऑन these helpless citizens, इन अभागे नागरिकों पर, हु मैनेज, जो व्यवस्था करते हैं बच्चों, टू बेयरली, फिर देखिए यहां पर वही है टू गेट के बीच में एडवर्ब आ गया, यानी जो व्यवस्था करते हैं किसी तरह मुश्किल से ही गेट बाई, अपने निर्वहन करने के लिए, जीने खाने के लिए, even in the best of times, वो भी उस समय जब समय उनके लिए बहुत अच्छा होता है। सोचिए कितनी बड़ा लाइन है, नहीं जब उनका समय माकूल होता है, अच्छा होता है, उस समय भी वो अभागे जो नागरिक हैं किसी तरह गेट बाई करते हैं रहन सहन के लिए, यानी अपने जीने खाने की जीविका जुटा लेते हैं। और ऐसे लोगों पर भारी भरकम आप क्या थोप रहे हैं बच्चों, कागजी कार्यवाही करा रहे हैं, एंड ह्यूज कॉस्ट वर हीप्ड, और उनको पर बहुत सारे खर्चे क्या कर दे रहे हैं, थोप दे रहे हैं आप।
करें स्टेट्स एक्टेड आर्बिट्ररली, यानी राज्यों ने एक्टेड, एक्शन वर्ब है ना, तो देखिए बच्चों यहाँ पे एडवर्ब ऑफ मैनर आपका आ गया एडवर्ब के रूप में। तो स्टेट्स एक्टेड आर्बिट्ररली पढ़ा था आपने, आर्बिट्ररली मीन्स स्वच्छंदतापूर्वक, मनमानापूर्ण तरीके से, यानी राज्यों ने एक्ट किया, कार्य किया बच्चों मनमाने पूर्ण तरीके से। और सबसे बड़ा दुख कि कोर्ट्स इंटरवीन्ड थॉटलेसली, जो अदालतें थीं उन्होंने भी इंटरवीन्ड थॉटलेसली, बिना सोचे समझे क्या डाला, दखल दिया, मीन्स अवरोध उत्पन्न किया, मीन्स व्यवधान डाला, मीन्स दखल दिया। हंगर, यानी अच्छी लाइन यहाँ पे भी देखिए बच्चों है, हंगर मीन्स भूख, ह्यूमिलिएशन बच्चों मीन्स अपमान, and fear of the disease और बीमारी का वो जो भय था, यानी भूख, अपमान और बीमारी का जो भय था, made thousands of these migrants so desperate, desperate means हताश, निराश। इन चीजों ने हजारों उन मजदूरों को, प्रवासियों को इतना अधिक निराश कर दिया दैट की दे वेंचर्ड, कि उन्होंने साहस कर लिया बच्चों, रिस्क ले लिया, यानी एक तरह से खतरा मोल ले लिया, टू वॉक, कि वो पैदल चलें थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर्स, हजारों किलोमीटर की दूरी के लिए, टू गेट होम, ताकि कहाँ पहुँच सकें, वो घर पहुँच सके बच्चों, समझ रहे होंगे आप। All of this could have been, यहाँ से देख लें, all of this could have been managed better, ये सब कुछ अच्छी तरीके से मैनेज किया जा सकता था, यानी ये सारी चीजें अच्छी तरीके से निपटाई जा सकती थी, इनकी व्यवस्था की जा सकती थी। हैड, इस हैड मीन्स था, थी, थे नहीं होगा बच्चों, ये पास्ट परफेक्ट नहीं है। इस हैड मीन्स यदि, इफ के सेंस में कंडीशनल सेंटेंस में आप यूज करते हैं, ठीक है, याद होगा अगर आपने पढ़ा होगा। तो all of this could have been managed better, ये सारी चीजें बेहतर तरीके से निपटाई जा सकते थी। हैड, यदि the centre worked with states, यदि केंद्र ने राज्यों के साथ कार्य किया होता, to map out a strategy, क्या बनाने के लिए बच्चों, एक रणनीति तैयार करने के लिए, मैप आउट तैयार करना, खाका बनाना, यानी यदि सेंटर ने राज्यों के साथ एक अच्छी रणनीति बनाई होती, टू सपोर्ट दोज, उन लोगों का साथ देने के लिए, who wanted to stay where they were, जो वहीं रहना चाहते थे जहाँ पर वो थे, and organise the return of those, और सरकार ने क्या किया होता, organised the return of those, उन लोगों के लौटने की व्यवस्था कर दी होती, हु चूज, ये चूज की सेकेंड फॉर्म है, who choose to do so, जो लौटने के लिए तैयार थे, इन एन ऑर्डरली मैनर, व्यवस्थित तरीके से, यानी जो व्यवस्थित तरीके से लौटने के लिए तैयार थे उनको लौटने की ऑर्गेनाइज कर दिया होता, व्यवस्था कर दिया होता, और जो वहाँ रहने के लिए तैयार थे उनका क्या कर दिया होता, साथ दे दिया होता। तो ऐसा यदि सेंटर ने राज्यों के साथ मिलकर एक सही रणनीति तैयार की होती तो ऐसा न हुआ होता बच्चों। A huge cost has already been paid, एक बड़ी कीमत पहले ही अदा की जा चुकी है इन लाइव्स, यानी जीवनों के रूप में, यानी लोगों की बहुत सारी मौतें हो गई बच्चों, एंड सफरिंग, और बहुत सारे लोगों क्या हो रहा है, कष्ट हो रहा है, तो बहुत बड़ी कीमत ऑलरेडी अदा की जा चुकी है। बट लेकिन इवन now, अभी भी देयर कैन बी मेजर्स, उपाय हो सकते हैं टू मिटिगेट, मिटिगेट मीन्स बच्चों किसी चीज की तीव्रता को कम करना, दर्द को, कष्ट को कम करना, यानी अभी भी उपाय किए जा सकते हैं बच्चों टू मिटिगेट द सिचुएशन, इस स्थिति की तीव्रता को, इसके कष्ट को क्या करने के लिए, कम करने के लिए। फॉर दैट, और इसके लिए क्या करना होगा बच्चों, it must have a more open and honest communication. Must यहां मॉडल है बच्चों और हैव यहां मेन वर्ब है। इट यानी सरकार, it must have a more open and honest communication. सरकार को क्या करना चाहिए बच्चों, ओपन एंड ऑनेस्ट कम्युनिकेशन, यानी बिल्कुल खुली और ईमानदारी से भरी बातचीत करनी चाहिए विद स्टेट गवर्नमेंट्स, किनके साथ, राज्य के सरकारों के साथ, एंड सिटीजन्स और नागरिकों के साथ। Tough measures may be essential, ठीक है, यानी टफ मेजर्स जो कड़े उपाय हैं, मे बी इसेंशियल यानी आवश्यक हो सकते हैं बच्चों, बट लेकिन केयरिंग वंस, लेकिन ऐसे उपाय जिनमें आप दूसरों का क्या करते हो बच्चों, इन नागरिकों की परवाह करते हो, इनकी ध्यान रखते हो, ऐसे उपाय आर जस्ट एज वाइटल, ये ज्यादा क्या है बच्चों, महत्वपूर्ण है। दिस अनफोल्डिंग ट्रेजेडी, ये जो सर्वविदित ट्रेजेडी है बच्चों, दुख है मीन्स आपदा है, मस्ट बी स्टॉप्ड, निश्चित ही रोकी जानी चाहिए, इन इट्स ट्रैक्स, इसकी पटरियों पर ही, यानी इसकी पटरियों पर ही इस आपदा को आप रोक दें ताकि रेल की पटरियों पर मजदूरों को मरने की नौबत ना आए बच्चों। ठीक है, बढ़िया लाइनें थी बच्चों, अच्छे से पढ़िएगा, दोबारा तिबारा पढ़िए। पढ़ते समय आपकी कई सारी प्रिपरेशन वर्ड पावर की हो जाएगी, ग्रामर की हो जाएगी बच्चों, कई सारी आपकी तैयारियां हो जाएंगी। और ये मेरा लास्ट देख लें जल्दी से, जो सेक्शन मेरा मैंने कहा सबसे इंपॉर्टेंट है कि अभी जो आपने पढ़ा उसमें आपने कितने अच्छे अच्छे वर्ड्स आपने पाए, ये सब यहाँ मिल जाएंगे बच्चों। देखें जल्दी से, तो आपको याद हो गया बच्चों ट्रेजेडी क्या होती है, जो दुख से भरी घटना होती है वो ट्रेजेडी होती है। कम्युनिकेशन क्या होता है, एक दूसरे जब आप संवाद स्थापित करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, तो यह कम्युनिकेशन होता है। स्ट्रेटजी क्या होती है, याद हो गया आपकी रणनीति, कोई प्रॉपर प्लानिंग जो होती है वो स्ट्रेटजी होती है। वाइटल क्या होता है बच्चों, जो क्रूशियल हो, इंपॉर्टेंट होता है, वो वाइटल होता है, महत्वपूर्ण। स्ट्रीउन क्या है बच्चों, स्ट्रीव का थर्ड फॉर्म है आपका एडजेक्टिव के रूप में। स्ट्रीउन बिखरे हुए, छितराए हुए।
फ्लिप फ्लॉप क्या है बच्चों? अ सडन रिवर्सल, यानी जब आप निर्णय में बार बार उलट पलट कर रहे हो, परिवर्तन कर रहे हो, तो ये एक फ्लिप फ्लॉप होता है। फैसिलिटेट क्या हो गया? फैसिलिटेट किसी प्रक्रिया को और आसान बना देना। कोई प्रोसीजर अगर बहुत टफ है बच्चों तो उसे फैसिलिटेट कर देना, ईजियर बना देना। इंस्टांस याद हो गया, एग्जाम्पल मीन्स कोई उदाहरण। ह्यूमिलिएशन ह्यूमिलिएट से बना। ह्यूमिलिएट क्या होता है? अपमानित करना वर्ब के रूप में, तो ह्यूमिलिएशन क्या हो जाएगा? अपमान, एक नाउन के रूप में। स्ट्रेटजी मैंने दोबारा दी है तो कोई दिक्कत नहीं बच्चों, याद करें। स्ट्रेटजी क्या हो गया, याद हो गया आपको? कोई रणनीति जो होती है वो क्या होती है बच्चों? स्ट्रेटजी होती है। डीरेल हो जाना वर्ब के रूप में पटरी से उतर जाना, जैसे किसी का जीवन डीरेल हो गया है। लाइवलीहुड्स आजीविका। प्रोटोकॉल कुछ सुनिश्चित नियमों की ऐसी व्यवस्था जो दो सरकारों के बीच में होती है वो प्रोटोकॉल कहलाता है। हार्डशिप कठिनाई, डिफिकल्टी को कहते हैं। एग्रीवेट मतलब टू मेक वर्स, बदतर बना देना और सीवियर बना देना, इंटेंसिफाई कर देना। इनकम्पिटेंस मीन्स जब किसी में पोटेंशियल न हो, क्षमता न हो, नपुंसकता हो, तो वह इनकम्पिटेंस होता है। टॉडलर्स मीन्स यंग चिल्ड्रन, छोटे छोटे बच्चे। इनफर्म वो लोग जो इनवैलिड होते हैं बच्चों, मीन्स कमजोर होते हैं, अशक्त होते हैं, दिव्यांग होते हैं, वो इनफर्म कहलाते हैं। डेस्परेट बढ़िया वर्ड बच्चों, डेस्परेट मीन्स हताश, निराश बिल्कुल। ऑर्डरली, ऑर्डरली मीन्स व्यवस्थित, मीन्स अच्छे तरीके। ध्यान रखिए बच्चों, ये एडजेक्टिव है आपका, एडवर्ब मत समझिएगा। आर्डर प्लस एल वाई है, जो नाउन प्लस एल वाई होते हैं वो एडजेक्टिव्स होते हैं। इनडेलिबल यानी अमिट, जिसे दिमाग से मिटाया नहीं जा सकता, कहीं से हटाया नहीं जा सकता हो। इनेप्ट अक्षम, अयोग्य होता है। इनसेंसिटिव असंवेदनशील, जिसमें संवेदना ना हो। सर्वाइवर्स जो जीवित बचे हुए लोग थे। स्पेयर छोड़ देना या बचे हुए हिस्से को स्पेयर कहते हैं। स्पेयर पार्ट्स आपने सुना होगा। स्पेक्टिकल्स बच्चों आप यहां जानते होंगे, यहां दृश्यों के रूप में है, वैसे स्पेक्टिकल्स जो है उससे मीन्स चश्मा भी होता है। पेस्टिलेंस मीन्स कोई महामारी, कोई पैंडेमिक। टेल स्पिन जो मानसिक बिखराव होता है, डाउन टर्न होता है, डिक्लाइन होता है, वो टेल स्पिन होता है। वेंचर कोई रिस्की जॉब मीन्स कोई खतरे से, जोखिम से भरा हुआ जो कार्य होता है वो वेंचर होता है। मिटिगेट किसी चीज की तीव्रता को, दर्द की तीव्रता को कम कर देना। न्यूमरस समझते होंगे, न्यूमरस से बनाए मीन्स अनगिनत, कई सारे। अमेंडमेंट्स याद है, सुधार जिसको आप कहते हैं, अमेंडमेंट्स संशोधन को भी कहते हैं कानून की भाषा में। नैपिंग नैप से बना है, मीन्स एक तरह से लापरवाही भरा कह सकते हैं या ऊंघना अर्थात एक तरह से झपकी लेना।
वनरस क्या है बच्चों? ऊबन भरा, यानी बहुत अधिक भारी भरकम, जिसे बहुत अधिक कार्य करना पड़े। टेनुअस मीन्स कमजोर, मैंने आपको हिंट दिया था आजकल के रिलेशंस बहुत टेनुअस हैं, बहुत कमजोर हैं। हैपलेस, हैप्पी इसी से बना हैप से, तो हैपलेस यानी जिसका भाग्य अच्छा ना हो, अभागा। आर्बिट्ररली एडवर्ब है यहाँ बच्चों, मीन्स मनमानी पूर्ण तरीके से, स्वच्छंद तरीके से। इंटरवीन दखल देना मीन्स हस्तक्षेप करना, बढ़िया वर्ड है, इसी से इंटरवेंशन बनाया आपका, दखल, हस्तक्षेप। मैप आउट किसी चीज का खाका बना लेना, रणनीति तैयार कर लेना। और इसेंशियल जानते हैं आप, आवश्यक, जरूरी होता है, ठीक है। तो आप जरूर अपनी राय दीजिएगा बच्चों कि ये Editorial का सेशन मेरा कैसा रहा, और जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो जरूर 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 सब्सक्राइब कर लें, और आप लाइक कमेंट शेयर करना न भूलें और दूसरे बच्चों को बताते रहें, ठीक है। जल्दी ही मैं बच्चों में इस सेशन में जल्दी ही आपको इस सेशन लाइव लेने की मैं व्यवस्था कर रहा हूं ताकि आपको और अधिक सुविधा हो, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में आपसे, और तब तक के लिए good, have a nice day कह सकते हैं, गुड नाइट भी कह सकते हैं, या हैव अ नाइस डे कह सकते हैं, ठीक है बच्चों। Thank you.